Hello friends, मैं Dr. Ashit Jalui, आपका डेस्टिनी डॉक्टर। मैं आपके हर सपने को साकार करने में आपका मदद करूंगा। मैं आज एक कहानी के माध्यम से आपको सक्सेस पाने का फॉर्मूला बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत दिनों बाद शहर से गांव लौटा अरविंद एक बार फिर शहर जाने की तैयारी कर रहा था। तभी एक दिन उसकी दादी ने उससे कहा, देखो बेटा, पहले बात और थी, परंतु अब मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ। एकदम मतलब स्लो एंड स्टेडी बात कर रही थी, सचमुच बहुत ही मतलब दुख भरी आवाज़ से बात कर रही थी। क्यों नहीं तुम यही कोई काम धंधा शुरू कर लो जिससे चार पैसे तुम्हारे जेब में भी आते रहे और तुम्हारे सहारे मेरा ये बुढ़ापा भी कट जाए। अरविंद को दादी की तकलीफ़ों का बखूबी एहसास था। वह दादी की इच्छाओं के अनुरूप गांव में रुकना भी चाहता था, परंतु बड़ा सवाल ये था कि आखिर अरविंद इस गांव में रहकर करे तो क्या करे। असल में अरविंद शहर के एक सिनेमा हॉल के ठीक सामने बर्फ़ के गोले बेचा करता था। वही गोले जो हम लोग स्कूल के टाइम में बाहर खाते थे, एकदम ये बहुत टेस्टी रहता है। परंतु उसके गोले यहाँ गांव में कोई पसंद करेगा या नहीं, यह जान पाना कठिन था। दूसरा कोई रास्ता न सूझता देख अरविंद ने गांव के चौराहे पर ही गोला बेचने का निर्णय ले लिया। शुरू शुरू में अरविंद को थोड़ी निराशा हाथ लगी, परंतु धीरे धीरे उसके गोले गांव वाले को भाने लगे। एक दिन एक बड़ी गाड़ी अचानक अरविंद के ठेले के पास आकर रुकी। गाड़ी से एक नवदंपति निकलकर बाहर आए। उन्होंने अरविंद को बताया कि वे हमेशा गर्मियों की छुट्टियों में यहाँ गांव आते हैं। वैसे तो इस गांव में सिवाय चाय पकौड़े के कुछ नहीं मिलता, परंतु इतने वर्षों में आज पहली बार गोले बेचते देखा तो रहा नहीं गया। सोचा क्यों न इस भीषण गर्मी में तुम्हारे गोले का आनंद उठाया जाए। यह सुनकर अरविंद बहुत खुश हुआ। उसने फटाफट गोले बनाए, उनके सामने पेश किया और कहा, लीजिए। अरविंद के गोले उन्हें बहुत पसंद आए। जाते जाते नवदंपति वहाँ पुनः आने का वादा कर गए। तकरीबन एक सप्ताह बाद वही बड़ी गाड़ी एक बार फिर वहाँ आकर रुकती है। गाड़ी से उतरी महिला की प्रसन्नता देखने लायक है, परंतु ठेले के पास अरविंद की जगह कोई दूसरा नवयुवक खड़ा है, जिसे देखकर महिला की खुशी कम हो जाती है। परंतु फिर भी नवयुवक के पूछने पर न चाहते हुए भी उन्होंने गोले का ऑर्डर उसे दे दिया। थोड़ी देर में नवयुवक गोला बनाकर महिला की ओर बढ़ाता है।
उधर महिला गोले को थामती है, मानो वह गोले को लेना ही नहीं चाहती थी। तभी अचानक अरविंद भी वहां आ पहुंचता है। वह नव दंपति को पहचान जाता है। दूसरा गोला फटाफट बनाकर महिला के पति अशोक की ओर हाथ बढ़ाता है। गोले का लुत्फ उठा रहा अशोक कुछ ही क्षणों में ये भाप जाता है कि उसकी पत्नी को नवयुवक का बनाया हुआ गोला पसंद नहीं आ रहा है। अशोक ने जैसे ही ये जाना, उसने फटाफट अपना गोला पत्नी से एक्सचेंज कर लिया, परंतु अशोक की आंखें तब आश्चर्य से भर गई जब उसने यह महसूस किया कि दोनों गोले के स्वाद में कोई अंतर तो नहीं था। असल में बात गोलों की गुणवत्ता की नहीं, बल्कि उसके प्रेजेंटेशन की थी। अरविंद गोले को बहुत ही सपाट हाथों से पकड़ता और फिर उस पर रंग चढ़ाते समय वह अपने हाथों को बड़े ही शानदार तरीके से घुमाता था। इतना ही नहीं, उसके गोले पर लगे सभी रंग बिल्कुल सेपरेट होते थे। वे ना ही एक दूसरे को टच करता और ना ही एक दूसरे पर फैलते, जिसके कारण उसका गोला काफ़ी खूबसूरत दिखता, जबकि नवयुवक में ऐसी कोई खूबी नहीं थी। तो ये कहानी का सार है दोस्तों। कुछ लोग काफ़ी परिश्रमी होने के बावजूद कुछ खास अचीव नहीं कर पाते, वही दूसरे लोगों के पास कस्टमर्स का तार लगा रहता है। इसकी एक वजह गुणवत्ता भी हो सकती है, परंतु कंपटीशन की युग में काम के साथ साथ आपके काम करने का तरीका और प्रेजेंटेशन भी मायने रखता है। इसीलिए वक्त के साथ खुद को अपडेट करें। अब वक्त पहले जैसा नहीं रहा। अब सिर्फ प्रोडक्ट की क्वालिटी पर ध्यान देना ही सब कुछ नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ काम करने के तरीके को भी बेहतर बनाना होगा। अपने प्रेजेंटेशन पर पूरा फोकस करना होगा, क्योंकि आपका प्रेजेंटेशन ही सामने वाले पर आपका फर्स्ट इम्प्रेशन है। और दोस्तों मत भूलिए, कहावत है, first impression is the last impression. तो दोस्तों हमेशा आप जो भी काम करेंगे उसको जी जान से कीजिए, तो देखना आप सबसे आगे रहेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।